प्रोब्लम है अन्दर सल्यूशन है जी, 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 जा तारक महता का उल्टा चश्मा तारक महता का उल्टा चश्मा तारक भाई, तारक भाई बच्चे खेलते हैं क्रिकेट लोज खिड़कियों के काश तूड़ जाते हैं आज भोड़ी इसे प्लेयर्स रिकोर्ड कोड़ जाते हैं तरक महता का उल्टा चश्मा काम दिन रात करवाती मेरे सास मुझे रोज बताती है ठीक से साफ कर अर दिल में प्रेम हो तो सास मा बन जाती है अच्छा वह हो सास मा प्रॉब्लम्स तो है सब के साथ बस नजरिये की है बात तारग महता का उल्टा चश्मा तारग महता का उल्टा चश्मा तारग महता का उल्टा चश्मा अब ज़दी से टपूगे पापा को चाप कीजिया देखता हूं देखता हूं दो मिनट जोट लेगी का है? I'm ready, I'm ready Jidha भाई, बहुत जोर से शॉक लगा हाँ, हाँ, बहुत जोर से शॉक लगा है देख, अभी तर डरा हुआ है Let me check This बहुत जो मैंhmm Waरди, बहिर दोरेगे, बहिर दोरा के I would like it nearly a stop इस आधिर रखेफे wedge औरे जिटा भाई थोड़ा कॉपरेट कीजिए ना जरे लंबी-लंबी सांसे लेजिए छोड़िये फिर से छोड़िये अब थोड़ा कासी है तो हासी है बस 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 हो गया हो गया सीधे बढ़ जीए जिटा भई वैसे तो आप बिलकुल नॉर्मल हो लेकिन दया भाभी मुझे क्या लगता है कि जीटा भई को इतनी जोर से शौक लगा है कि इनके दिल में एलेक्टरिक करण का डर बैठ गया है अब उसे दिल से बहर नीकालेगा कैसे अरे नहीं नहीं देव भभी मैंने कहा कि उनके दिल में एलेक्ट्रिक करन्ट का डर बैठ गया है डर मुझे लगता हैं इनको फोब्या हो गया है फोब्या फोईबा नहीं फोबिया फोबिया यानि कि कुछ लोगों को किसी भी छोटी बड़ी बात का बहुत डर लगता है जबकि वह बात हमारे ले बिल्कुल छोटी होती है पर जिने फोबिया होता है उनके लिए बात जानलेवा डर जैसी होती है किसी को उचाई का फोबिया किसी को कम्रे में कैद होने का फोबिया, किसी को रस्ते पे चलते हुए एक्सिडेंट होने का फोबिया, वैसे ही लगता है जेठा भाई को एलेक्ट्रिक करण का फोबिया हो गया है। मतलब टपू की पापा आप जिंगी पर ऐसे ही डरते रहेंगे। नहीं, एक दो दिनों में नॉर्माल हो जाएंगे, तो अच्छा है, वर्ना, किसी इलेक्रिशन को बताना पड़ेगा, मतलब किसी स्पेशालिस्ट को बताना पड़ेगा, नहीं? सही बात, अच्छा तो पर मैं चलता हूँ, जेटिया, हाथ लगा के फीस देले। अरे, आप भी क्या बात कर रहे हैं, चाचा जी? आप तो बिना वायर के करेंट दे रहे हो अरे, गोकुल्धाम सोसाइटी मेरी फैमली जैसी है, और अपनी फैमली वाले से कोई फीस लेता है, क्या? और हाँ, अगर फीस दे नहीं है ना, तो जेटा भाई ठीक हो जाएं, तो आम रस और पूरी की पाटी दे दीजेगा बस, खाने की बात आम का सीजन तो हाई ही किया है, क्यों सही बात है की नहीं? शेटा भाई, बिलकुल चिंदा इसाथ पाटीज को जाएंगे, आराम से सुझे होगा और जेटा बात पाई ऐब फल्कुल टीक होजाएंगे अराम से सुझे, कुछ नहीं होगा कॉट भाई, बी अखी जहें है, भाभाई की बात हो जया जा, पाई जिए पापुजी चल्ड़ आराम से सान जिसस हो जाए है नहीं क्या हुआ वो लेंप वो लेंप वहां से अटा दे हाँ मैं बंद कर देती हूँ अरा बंद नहीं उसका वहां से अटा दे अधी रात का अपने आप चलू हो गया और उसका कुरेंट पुलंग में आ गया तो रहे रखिया दिखने रहे हाँ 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 यह यह दखिया मैंने यह बंद कर दिया और इसे यह नीचे रख दिया बस आया आया कुछ ने है मत जी टपू की पापा को यह क्या हो गया है पापा बुद मॉर्निंग यह जीट्या ठीक है ना? ठीक हो बापजी बंकर दपू बंकर दपू बंकर उसमें शॉट्शन के नुरा बंकर अरे पापा पीव में शॉट्शन के निगुआ मैं पिच्चर देख रहा ना? उसमें विजनी करा जरीए देखो क्या रहा है? सुबह शॉट्चर डेखता है बंकर बंकर लेटीव तो क्या जिन गी बर छत पे जाके बेटा रहेगा? इज देख, पेपर में क्या लिखा है? शिम्ला में एक आजमी को बात्रूम में नाते वाग गीजर से शौक लगा तो वो क्या जिन गी बात्रूम में नाने नहीं जाएगा? यह पकोन, घीजर तो मेरे बातरूम में भी है, मुझे भी शॉक लग सकता है, नहीं आच्छे में बातरूम में नहीं हूँगा तो पुर पापा, अपना रभने जाय सकते हैं न हैं मेने कपड़े धू लिया वाथरूम में कैसे जाओं? क्या सोच रहा है? नाना नहीं है? नहीं है? हाँ तो जाए? वाथरूम में से गिजर निकाल दे क्या? वाथरूम में से गिजर निकाल दे क्यो? मुझा शौक लगेगा यह नहीं लगेगा भविस्या वाणी मत कर बोला उतनाकार बिजली और पानी एक दूसरे के कट्टर दुस्मन है उसके बिच में जोबी आता है उसकी हालत बेंगन भरते जैसी हो जाती है जा के गिजर निकाल दे लेकिन इतना बड़ा गिजर मैं केसे निकाल सकती हूँ तो उसका प्लग निकाल दे ठीक है? जा नमस्ते चाचा जी नमस्ते नमस्ते है शुपो इस यह यह नहीं गूद मॉर्निंग बभीता जी अई गुद मॉर्निंग अईर भाई गुद मॉर्निंग कैसे हो आप? यो पॉप्वी पपा अरे? मवीता जी? आई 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 मवीता जी मैं आपके लिए चाह और अईर भाई आपके लिए कोफी बना खर लाती हूं अरे ने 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 तेव आभी हम लोग ब्रेक्फस्स करके आये हम तो सिर्फ जिठा जी का हाल-चाल पूछने आये थे थेंक्यू बभीता जी हाँ एयर भाई आप लोगों को मेरी इतनी चिंता इतनी फिकर है थेंक्यू अब तुप के पापा मैंने वो गीजर का प्याग निकाल दिया है अब आप बिनना डरे नहा सकते है हाँ याड अला तुम अभी भी करेंट से डर रहे हो हाँ अरे नहीं अच्छा तो अभी टीवी में चमकती बिगली रखके डर क्यू रहा था याड अलाल अच्छा भाई मैं डरता नहीं हूँ अरे नहीं डर रहा है तो यह चेरे पर बारा क्यू बजे क्यमा आता हूं हम लग चलते ही, okay? अरे बस जह रहा है बभी टाजी हाँ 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 तुम डरना मत मैं डरता नहीं हूँ भाई चुदो यह अरे बढूता यहे है, बाई अरे, बुट्मारिग मैं डरता नहीं है मैं डरता नहीं अरे हम रसाए जय्याड हलाल को पूछना मत की उतको डर लग रहा है नहीं पूछने पर गुस्दा होता है चलो अरे डरता नहीं है हाँ चलो बाई यह रखाज़ आप जरा नहीं ज्यादा डर रहे हो हाँ तो अरे भाई शौक लगा बराबर है लेकिन इतना डरने का चाचा जी इसमें जेठालाल की कोई घलती नहीं है फोबिया में ऐसा ही होता है मांसिक प्रॉब्लम है मांसिक स्थिति ऐसी है है मतलब मांसिक स्थिति में कई बार चोटे मोटे डर बैठ जाते हैं और ये थोड़े दिन में ठीक हो जाते हैं इसलिए आप अगर जेठादाल को डाटेंगे नहीं और हिम्मत देंगे और प्यार से समझाएंगे तो इसका भी फोबिया ठीक हो जाएगा वा थेंक यू एक दोस्ती एक दोस्त की तपलिक समझ सकता है थेंक यू दोस्त भया मता सब के लिए एक मुशालवदार कड़क चाई बना के लिए के आजा जल्दी ने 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 जा बाविने चाई भाई नहीं मुझे अभी बहुत देरोगी ऑफिस जाना ऐसलिए यह चाय फिर कभी पिऊगा, चलता हूँ चलता हूँ अजय जिनन चाजेए बाई बाई अपना लेजाए हाँ तुने शच में पलग निकाल दिया है ना? हाँ तुपके पपा, बिलकुल चिंदा मत कीजाए मैंने पलग निकाल दिया है और गीजर के उपर कपड़ा ढग दिया है आपको ऐसे ही लगेगा, कि इस बातरूम में कहीं गीजर है यह नहीं हाँ चलता शोपी क्या करूँ वापस घर में भी नहीं जा सकता जहांगा तो बापुजी डाटेंगे नीचे भी नहीं उतर सकता क्या करूँ जेठालाल क्या हुआ? अरे बाप प्रपपतलाल अगर इसको पता चला कि मैं वायर से डर रहा हूँ क्या जेठालाल क्या जेठालाल क्या शीडियों के अपर देखने रहे तो हरा हरा देखो तो हरा हरा देखो एक मिन्ट एक मिन्ट अरे जेठालाल यह साफ नहीं है यह बेल है बेल वह वहां से अवां से उड़कर यह तक आगया होगा बेल है? हाँ यह देखो अच्छा देखो यह बेल है अरे भाई तुम घाम का तर गए ने ने मैं डरा नहीं था मैं तुमारी परिक्षा लेह रहा था कि तुम डर रहे हो कि नहीं अरे जेठालाल ने ने चिंता मत करा मैं सोसेटी में किसी को नहीं बताँगा कि तुम बेल को सांप समझ का डर गए थे देखो जेठालाल एक मिनिट हालो ने ने बस में निकल ही रहा था अरे निकल चुका हूँ हाँ हाँ ने ने क्या है चला हास गया हे बगवान अभी दुकां तक रास्ते में और कोई वायर ना मिले ऐसा करना प्लीज थेंक यू प्रफु मेरे लिए आपने रिक्षा कंपॉं तक भेग दी थेंक यू और वाय वायर यह अब के रिक्षा में कोई मिटर का लाइट का वायर लूच तो नहीं यह एक में चेकिंग करने जो बढ़ वाय झाल बढ़ एमजी रोड तू कहां से गया है तू कहां से मतलब यही से में रहता हूं ना मतलब तू कहां घुज गुज गया उतर उतर मुझे जाना है तो जाओ ना ना के दूसरी रिक्षा मिल जाएगी है तुम कभी तू ना के से दूसरी रिक्षा मिल सकती या ना लेकिन जे ठाडल मुझे रिक्षा तो नाके पर जाके दुशरी रिक्षा में तो रिक्षा मेरें रिक्षा मेरें यह रिक्षा तुमारी है मेरे मतलब रिक्षा मेने पकड़ Mae जान को तो फिर बैठे कियू नहीं मैं जगा गवार लूजबुचता है के नहीं मतलब अभी भी दिल में वह करंण का डर है कोई डर नहीं है दिल मैं तु उतर ना भाई देखो देखो कुछ सारा है मतलब डर है तुम्हें अरे भाई तु उतर मुझे दुकान जाने देर हो रही है जेठालाल, मुझे भी डिलीवरी करने जाना है, मेरे हाथ में सामाने, जेठालाल तुम्हारे हाथ जा दो कुछ भी नीए, तुम्हें से हाथ हला जा साथ नाके तक है यह को रिक्षा मिल जए कि वापया पैया, please ah please जल भाइ मेटर दाओने, चल-चल, M.G. Road Please please sir, okay क्या बगवन मुह तक रिक्सा का निवला भेजा और छिन भी लिए अब ये दूसरी रिक्सा मिले उसके पहले कोई वायर नम मिले तो अच्छा है कोई चलतीवी लिफ्ट अचानक रुख जाया और उसमें आप अकेले फसेवे और हो चारो तरफ अंधेरा तो आपका हाल कैसा होगा मेरे मित्र जेठाल का हाल इस वक्त वैसा ही है यह यूँ कहा है कि वो सुबही सुबह निकले किसी कुट्टे को घुमाने के लिए हो रास्ते में पता चला कि जो साथ में चल रहा है वो शेर है क्या होगा मेरे परम दुखी मित्र जेठाल का क्योंकि उन्हें जाना है दुकान और साथ में है फोबिया डर कई रास्ते में कोई खुला वायर मिल गया तो करंट आ गया तो भई ये दर जेठाल को क्या दुकान पर पहुंचा पाएगा और मुझे तो लगता है कहीं ये डर जिन्दगी बर साथ न चले पर ये जिन्दगी में बहुत तरह के फोबिया होते हैं लोगों को और आजकल तो सच कहूंगो लोगों को सच्चाई और इमानदारी से फोबिया है उन्हें डर लगता है इन दोनों चीजों से इससे दूर भागते हैं लेकिन जो लोग इनसे दूर भागते हैं उन्हें यही कहना चाहता हूं कि अपने अच्छे वरतमान के लिए हमारे देश चाहता है